मैं इस वीडियो के अंतर्गत आपको बताऊंगा कि Embryo Cloning क्या है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बताया, बनाया था जिसमें मैंने डी क्लोनिंग टेक्नोलॉजी के बारे में बताया था, जिससे बहुत सारी क्लोनिंग यानी बहुत जैसे एग्जैक्ट से एग्जैक्ट कॉपी बनाई जा सकती हैं। जैसा कि आप जानते हैं क्लोनिंग टेक्नोलॉजी का मतलब है कि हम एक जैसी एग्जैक्ट कॉपी बनाई जा सकती है जिसमें केवल और केवल एक पेरेंट्स के डीएनए की यानी उसकी जेनेटिक मैटर की आवश्यकता होती है। तो इसमें उससे पहले Embryo Cloning से पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये क्लोनिंग टेक्नोलॉजी अभी मॉडर्न टेक्नोलॉजी कहेंगे, मॉडर्न में कब से स्टार्ट हुई। जैसा कि जाना जाता है कि एक साइंटिस्ट हैंस ड्रिस्ट, जो उन्होंने 1800 में, सन 1800 में उन्होंने इस एम्ब्रियो टेक्नोलॉजी से ही दो सी अर्चिन बनाई। सबसे पहले क्लोन ऐसा माना जाता है कि हैंस ड्रिस्ट ने सन 1800 में ट्विन सी अर्चिन बनाए थे। उन्होंने फर्स्ट ये एम्ब्रियो से, ये उन्होंने एम्ब्रियो सेल से ही बनाए थे दो सी अर्चिन। उसके बाद हैंस स्पीमैन ने 1902 में सैलामेंडर, जो सेम एम्ब्रियो से सैलामेंडर का एम्ब्रियो था और उसमें से उन्होंने एम्ब्रियो सेल ली और उससे क्लोन बना दिए, एक जैसे सैलामेंडर बनाए थे। इसके बाद फिर एक साइंटिस्ट की टीम जो फिलाडेल्फिया अमेरिका में थी उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में उन्होंने एक फ्रॉग एम्ब्रियो से क्लोन किया, यानी फ्रॉग एम्ब्रियो था उसमें से कई क्लोन बनाए, सेम फ्रॉग बना दिए उन्होंने। क्लीमन मार्कर साइंटिस्ट थे, उन्हों-, उनके, उन्होंने अपनी टीम के साथ 1978 में माइस, इसी एम्ब्रियो से माइस को क्रिएट किया। माइस का मतलब है चूहिया, एक तरह की होता है, चूहा होता है छोटा, उसको क्रिएट किया। स्टीन विलेडसन ने 1986 में जो सीप है, भेड़ है, उसका भी उन्होंने Embryo Cloning किया था, यानी उसके एम्ब्रियो से ही क्लोन बना दिए थे। उन्होंने सीप के एम्ब्रियो से क्लोन किया था, यानी क्लोन बनाया था सीप का, यानी भेड़ का। और इसके बाद नील फर्स्ट साइंटिस्ट, वो भी 1986 में ही, ये दो टीम थी, स्टीन विलाइडसन की और नील्स फर्स्ट की, 1986 में सेपरेट उन्होंने अध्ययन किया। तो एक ने सीप यानी भेड़ से क्लोन बनाया, यानी भेड़ का क्लोन बनाया, और वो Embryo Cloning थी सब। नील फर्स्ट वाली टीम ने काउ का एम्ब्रियो बनाया, यानी Embryo Cloning की उन्होंने। वो जो Embryo Cloning थी वो काउ की थी, यानी गाय की Embryo Cloning, एम्ब्रियो से क्लोनिंग की। अब हम जानेंगे कि ये जो Embryo Cloning आखिर है क्या। एम्ब्रियो एक स्पर्म और एक एग, यानी अंडा है ये, और ये शुक्राणु है।
तो ये जो शुक्राणु हैं इनको फर्टिलाइज किया गया है, ये फर्टिलाइजेशन हुआ इनमें, और ये सब इनमें फर्टिलाइज किया, ये सब बाहर किया गया है इन टेस्ट ट्यूब में। ये जो स्पर्म है इनका टेस्ट ट्यूब में किया गया और पाया गया कि यहाँ पर एक जाइगोट बना, फिर ये बना जाइगोट। ये जो जाइगोट बना था ये सब टेस्ट ट्यूब में हो रहा था, यानी इन टेस्ट ट्यूब, ये सब जो है टेस्ट ट्यूब में चल रहा है प्रोसेस। जाइगोट के बाद फिर इसमें एक अर्ली embryo और डेवलप होने दिया छः सात दिन तक, तो इसमें embryo बना। ये जो embryo, ये embryo बन गया, ये अर्ली embryo था, डेवलप हुआ अर्ली embryo. इस embryo से ये सेल ली गई, फिर ये इस तरह इसकी सेल ली गई, ये embryo सेल थी। ये जो embryo सेल है, सेल्स टेकन, ये embryo सेल और ये बना दी गई ट्विंस। ट्विंस में यानी ये ट्विंस भी हो सकती हैं, triplet भी हो सकती हैं। तो embryo सेल टेकन, तो ये embryo जो भ्रूण था, इसकी भ्रूण की जो सेल ली गई, ये भ्रूण की सेल ली गई इसमें से, ये अर्ली embryo है, इससे सेल ली गई है और इनको डेवलप कर दिया गया, इनको अलग ही। जैसे सपोज करो ये किसी <clears throat> काउ की है, ये ये सपोज करो ये गाय की है, ये काउ फीमेल है और ये मेल है, और मेल से स्पर्म लिए गए और फिर और एग उससे, अ, काउ से लिए गए। और इस वीडियो में देखेंगे कि आप स्पर्म जो है मेल से यानी सांड से लिए गए और फिर इनको टेस्ट ट्यूब में फर्टिलाइज किया गया, जाइगोट बना, उसके बाद अर्ली embryo बना। इस embryo से सेल ली गई और उनको अलग-अलग डेवलप किया गया और देखा गया कि ये डेवलप हो गए, यानी कि ये काउ बन गए। ये क्या हुआ, काउ बेबी, ये भी काउ, ये भी काव यानी गाय, ये गाय बन गई, ये भी गाय है, ये भी गाय है और ये भी गाय है, यानी गाय का ये क्लोनिंग है, गाय का क्लोनिंग, ये भी क्लोनिंग। तो ये जो की गई ये क्लोनिंग हो गई इसकी एक तरह की, क्योंकि ये जो थी एक जैसी embryo, एक जैसे एग्जैक्ट कॉपी थी, यानी embryo cloning इसलिए कही कि जो embryo से हमने यहाँ पर जो embryo बना था छः सात दिन का, उस embryo से सेल ली गई और सेल से फिर एक जैसी क्लोनिंग करके यानी एक जैसी गाय का उत्पन्न किया। तो ये है embryo cloning. ये जो embryo होता है, embryo से हम एक से दो, तीन, चार, पाँच, छः इस तरह के embryo क्रिएट कर सकते हैं। वो जो होंगे embryo से क्लोनिंग जो होगी, यानी इससे जो बनने वाले जीव होंगे वो, वो एक जैसे होंगे, एग्जैक्ट कॉपी होगी, क्योंकि उसमें बहरहाल डीएनए तो दोनों का है कि इस, इस embryo cloning में जो जेनेटिक फॉर्मेशन होगा वो इसका मेल का और फीमेल दोनों का होगा, यानी कि जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन दोनों का ही होगा। ये जो क्लोनिंग है ये है embryo के बारे में आपने जाना कि इस क्लोनिंग में embryo जो बन गया होता है तो embryo से सेल्स ली जाती हैं और फिर उसको डेवलप कर दिया जाता है अलग अलग ट्विंस में, ट्विंस में, triplet में, फोर quardate में, यानी वो दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं।
इस क्लोनिंग cloning.
इस तरह से क्लोनिंग ये संभव हो सकती है।